राजस्थान विधानसभा चुनावों को लेकर सीएम अशोक लगातार सूबे में धुआंधार दौरे पर है, जहां महँगाई राहत कैंपों के अवलोकन के बाद अब सीएम चुनावी साल में राज्य के दौरे पर निकल गए हैं। इसी कड़ी में शुक्रवार 2 जून को सीएम गहलोत दो दिवसीय बाड़मेर दौरे पर जा रहे हैं, जहां वह पचपदरा में रिफाइनरी के कामों का फीडबैक लेने के साथ ही आदर्श स्टेडियम में एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। इसके अलावा गहलोत महँगाई राहत कैंप का निरीक्षण करने के साथ ही जिले को पंद्रह नए कार्यों का शिलान्यास और लोकार्पण कर सौगात देंगे। मालूम हो कि हाल में Sachin Pilot ने भी बाड़मेर का दौरा किया था, जहां वह 6 मई को बाड़मेर मंत्री Hemaram Chaudhary के एक कार्यक्रम में शिरकत करने पहुँचे थे। वहीं इससे पहले एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी भी बाड़मेर दौरे पर आए थे। ऐसे में राजनीतिक लिहाज से जाटलैंड में सीएम का यह दौरा काफी अहम माना जा रहा है। दरअसल सीएम ने हाल में बाड़मेर से बालोतरा को नया जिला बनाकर सौगात दी थी। बता दें कि गहलोत का बाड़मेर दौरा पिछले दो महीने से चर्चा में चल रहा है, लेकिन आखिरी मौके पर बार बार रद्द हो रहा है। इससे पहले दो बार सीएम का बाड़मेर जाना रद्द हुआ था। दरअसल मई की शुरुआत में ही Sachin Pilot ने बाड़मेर का दौरा किया था, जहां वह मंत्री Hemaram Chaudhary की ओर से बनाए गए वीरेंद्र धाम के उद्घाटन पर पहुँचे थे। इस दौरान पायलट के साथ मंच पर कई मंत्री और विधायक भी दिखाई दिए थे। वहीं बायतू से आने वाले विधायक हरीश चौधरी काफी समय से ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर सरकार से मांग कर रहे हैं। इसके अलावा बाड़मेर में पचपदरा तेल रिफाइनरी पिछले करीब 10 सालों से हर चुनाव में मुद्दा बनती है, लेकिन पिछले 10 साल में कांग्रेस और बीजेपी दोनों सरकारों के आने के बावजूद भी रिफाइनरी का काम अभी भी चल रहा है। इधर सीएम गहलोत ने कई बार पचपदरा रिफाइनरी को लेकर बीजेपी पर हमला बोला है, जहां सीएम ने कहा कि हमारी योजनाओं को बीजेपी सरकार ने बंद कर दिया। डॉट बाड़मेर विधायक मेवाराम जैन का कहना है कि जिस तरह से मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने सरकार का अंतिम बजट पेश को जनता को राहत देने का काम किया है और विधायकों के मांगे अनुसार विकास कार्य करवाए हैं, उससे जनता बेहद खुश है और अगले आने वाले विधानसभा चुनावों में कांग्रेस की सरकार रिपीट होगी। विधायक मेवाराम जैन ने सरकार के महँगाई राहत शिविरों को जनता के लिए बड़ी राहत बताया। विधायक मेवाराम जैन ने बीजेपी की जनाक्रोश रैली पर तंज कसते हुए कहा कि बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष से लेकर केंद्र सरकार में दो दो मंत्री तक जनाक्रोश में आए थे, लेकिन उस रैली में ना जन दिखा और ना ही किसी तरह का आक्रोश। विधायक जैन का दावा है कि कल शुक्रवार को बाड़मेर में होने वाली सीएम की सभा में हजारों लोग शिरकत करेंगे और सीएम की बेहतर योजनाओं के लिए उन्हें धन्यवाद ज्ञापित करेंगे। बीते महीने बाड़मेर में Sachin Pilot ने भी बड़ी सभा की थी। इस सभा का पूरा जिम्मा गुड़ामालानी से विधायक और मंत्री Hemaram Chaudhary ने संभाला था। इस दौरान बड़ी संख्या में भीड़ जुटी थी। वहीं पायलट ने सभी से गहलोत पर निशाना साधा था। Hemaram Chaudhary ने भी इशारों ही इशारों में सीएम गहलोत पर निशाना साधा था। अब उनकी गढ़ में गहलोत की बड़ी सभा हो रही है। ऐसे में देखना होगा कि क्या हरीश चौधरी और Hemaram Chaudhary सभा में शामिल होते हैं या नहीं।